बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel Agro Tech Study में। बच्चों आज हम लेकर आए हैं mppat के लिए एक प्रैक्टिस सेट। अगर छात्र आप कर रहे हो B H U, I C R, U P CAT, C G P T, Z और हमारा mppat था ही, तो उसकी तैयारी, तो बच्चों उसके लिए मैं एक प्रैक्टिस सेट लेके आया हूँ। सिर्फ बहुत छोटा है, कोई बड़ा नहीं है, 25 क्वेश्चन है जिसमें क्रॉप प्रोडक्शन से रिलेटेड है और जिसमें हमने धान और गेहूँ, पैडी एंड व्हीट से रिलेटेड जो प्रश्न अभी तक आपके जो एग्जाम होते हैं उनमें पूछे गए हैं, वही प्रश्न इस वीडियो में हम लेके आए। बच्चों अगर आपने व्हीट को मतलब गेहूँ को और धान को अगर अभी तक नहीं पढ़ा है तो उसको पढ़ लें पहले, इसके बाद इस प्रैक्टिस सेट को करें तो बेहतर रहेगा। अगर आपने पढ़ लिया है तो आप प्रैक्टिस सेट को करें। आप कितना कर सकते हैं, 25 प्रश्न हैं बच्चों, 25 में से अगर आप 20 से 22 और बहुत सारे उन्हें पढ़ लगा तो वो तो 25 ही सही करेंगे। तो बच्चों अगर आप 20 से ऊपर कर लेते हो, 20 प्रश्न से ऊपर कर लेते हो सही, तो समझ लीजिए आप लोग बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रहे हो, मैं ऐसा मानूँगा। और आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स लिखकर बताएँ कि आपके कितने नंबर आए, आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, ठीक है, कितने बने आपके, इस तरीके से आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ कि 25 में से आपके कितने सही। ईमानदारी से करना है, बिल्कुल आपको आता है तो ही करें, नहीं आ रहा है तो आप, आप मैं उसका आंसर बताऊंगा ही बताऊंगा, ठीक है। अब बिल्कुल इस वीडियो की हम लोग शुरुआत कर लेते हैं, बिल्कुल देर ना करते हुए। सबसे पहले हम बात करते हैं नंबर एक क्वेश्चन, करनाल बंट किसकी बीमारी है? बताइए, चना, मक्का, गेहूं या धान? बताइए करनाल बंट किसकी बीमारी है? बिल्कुल सही आंसर आपका गेहूं की, शाह है सही, गेहूं की आपकी करनाल बंट बीमारी है। दूसरा है गेहूं के सुरक्षित भंडारण के लिए दानों में नमी की मात्रा होनी चाहिए। जब हम गेहूं को भंडारित कर रहे हैं तब उसमें कितने परसेंट नमी होना चाहिए? बताइए, 2 से 5% या 5 से 10%, 10 से 12% या 20 से 25%? बताइए आंसर क्या सही होना चाहिए? बिल्कुल सात सही है, 10 से 12%। समझ में आ गया, 10 से 12%। चलिए नेक्स्ट तीसरा प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय मक्का एवं गेहूं विकास केंद्र स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय मक्का एवं गेहूं विकास केंद्र कहां पर स्थित है? बताइए आप लोग, लंदन में स्थित है या पेरिस में, टोक्यो में या मैक्सिको में? बताइए आप सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल दा सही है, मैक्सिको में आपका अंतर्राष्ट्रीय मक्का एवं गेहूं विकास केंद्र स्थित है। चौथा प्रश्न है, गेहूं एक पौधा है, गेहूं कैसा पौधा है? डिप्लॉयड है, टेट्राप्लॉयड है, हेक्साप्लॉयड है या कोई नहीं है? बताइए कौन सा है सही? बिल्कुल आंसर सही है सी नंबर, सा नंबर, हेक्साप्लॉयड, ठीक है। चलिए पांचवा प्रश्न है, गेहूं की उत्पादकता सबसे ज्यादा किस राज्य की है? गेहूं की उत्पादकता की बात कर रहे हैं, ध्यान रखना, उत्पादन नहीं, उत्पादकता, प्रोडक्टिविटी कहां की ज्यादा है बताइए? पंजाब की, उत्तर प्रदेश की, मध्य प्रदेश की या हरियाणा? बताइए कौन सा आंसर सही होगा? जी हाँ, बिल्कुल सही आंसर है ए नंबर, आ नंबर पंजाब। पंजाब पंजाब की सबसे ज्यादा उत्पादकता है, ध्यान रहे इस बात का। छठवां है, गेहूं के मामा खरपतवार के 100 बीजों का वजन होता है, कितना होता है बताइए? पांच ग्राम, दो ग्राम, पच्चीस ग्राम या इक्कीस ग्राम? सौ बीजों का वजन, गेहूं का मामा जो खरपतवार होता है ना फिलेरिस माइनर, उसके सौ बीजों का वजन कितना होता है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों। जी हाँ, बा बिल्कुल बी नंबर दो ग्राम इसका वजन होता है। सौ बीजों का वजन कितना? दो ग्राम, ध्यान रहे। नेक्स्ट है सातवां प्रश्न बच्चों, गेहूं, मक्का, ज्वार में अधिक मात्रा पाई जाती है, किसकी मात्रा पाई जाती है? प्रोटीन की या वसा की, कार्बोहाइड्रेट की या विटामिन की? बताइए। गेहूं, मक्का, ज्वार तीनों आपकी ग्रामीणी कुल की हैं और तीनों अनाज वाली फसलें हैं, किसकी पाई जाती है? वेरी गुड, सा नंबर कार्बोहाइड्रेट की सबसे ज्यादा इन चीजों में मात्रा पाई जाती है इन फसलों में। ठीक है, आठवां प्रश्न बच्चों, भारत में मैक्सिको से गेहूं की किस्म आई थी, कौन सी किस्म आई थी मैक्सिको से बच्चों? बताइए आप लोग, आपने पढ़ा है अच्छी प्रकार से गेहूं को। लर्मा रोजो, सोनारा चौसठ, एस दो सत्ताईस या सभी? बताइए बच्चों। बिल्कुल आंसर सही है आपका द नंबर, सभी आपकी तीनों किस्में मैक्सिको से आई थी। वेरी गुड, बढ़ते हैं आगे। नवा प्रश्न है बच्चों, असंचित क्षेत्रों के लिए गेहूं की उपयुक्त प्रजाति कौन सी है? असंचित क्षेत्रों के लिए जहां पर पानी ना हो वहां पर एच डी सत्ताईस तैतीस, एच यू डब्ल्यू चार सौ अड़सठ, पी वी डब्ल्यू तीन सौ तैंतालीस या सी तीन सौ छः। बताइए आंसर क्या होगा बच्चों, असंचित क्षेत्रों के लिए गेहूं की उपयुक्त प्रजाति कौन सी होगी? जी हाँ बिल्कुल बच्चों, सा पी वी डब्ल्यू तीन सौ तैंतालीस असंचित क्षेत्र के लिए बहुत अच्छी प्रजाति है। दसवां प्रश्न, यदि किसान के पास गेहूं के लिए एक सिंचाई उपलब्ध है तो कौन सी अवस्था पर उसको सिंचाई करनी चाहिए? कई बार बताया था मैंने आपको बोल बोल कर जब गेहूं पढ़ाया था तब। बताइए, सीआरआई अवस्था, कल्ले फूटते समय, अंकुरण के बाद या कोई नहीं? जी हाँ, चार ऑप्शन है आपके, बताइए आंसर कौन सही होगा। बिल्कुल राइट, आ सी आर आई, ये आपकी फर्स्ट स्टेज। एक पानी भी है तो भी कब करना चाहिए? क्राउन रूट इनिशिएशन के समय, या कह सकते हैं सी आर आई अवस्था पर आपको पहली सिंचाई करना चाहिए। वेरी गुड बच्चों, बहुत अच्छे जा रहे हो आप लोग, दस प्रश्न कंप्लीट हो गए। चलते हैं ग्यारहवें प्रश्न की ओर। सर्वाधिक संकर धान की खेती किस देश में प्रचलित है? बिल्कुल बच्चों, हाइब्रिड राइस सबसे ज्यादा कहां पर प्रोडक्शन किया जाता है? नंबर ए भारत, बी चीन, सी जापान और डी है अफ्रीका। तो बताइए आंसर कौन सा सही होगा? बिल्कुल सही है, बिल्कुल कौन सा बताइए बताइए। तो बिल्कुल बच्चों बी बा, चीन में सबसे ज्यादा संकर धान की खेती प्रचलित है। ठीक है, चलिए बारहवां प्रश्न बच्चों, धान की S R I system of rice intensification तकनीक कहाँ विकसित हुई? एस आर आई बताइए, ये विधि थी धान में पढ़ाया था हमने बच्चों। ए है Korea, B Japan, C Madagascar और डी है कोई नहीं। जी हाँ बच्चों, एस आर आई टेक्निक कहाँ पर विकसित की गई थी? बिल्कुल सही बच्चों, सी यानी सा मेडागास्कर में ये तकनीक विकसित है। वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं तेरहवें प्रश्न की ओर बच्चों। तेरहवा है, केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? C R R I central rice research institute, New Delhi, Hyderabad, Cuttack या फिलीपींस। कंफ्यूज नहीं होना है, बताइए। केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान, जी हाँ इसका आंसर सही है सा यानी सी कटक, कटक उड़ीसा केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान स्थित है। चौदहवां प्रश्न बताइए, धान का खैरा रोग किसकी कमी से लगता है? सब जानते हैं इसको, जिंक, कॉपर, नाइट्रोजन या मोलिब्डेनम। बिल्कुल आंसर सही है ये जिंक, जिंक की कमी से आपका धान का खैरा रोग होता है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, धान का पौधा नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करता है? तो बताइए बच्चों, नाइट्रेट के रूप में, बी है अमोनिया के रूप में, या एमाइड के रूप में, और डी है आपका अमोनियम नाइट्रेट के रूप में। तो आंसर कौन सा सही होगा इसका? धान का पौधा स्पेशल पॉइंट है, बिल्कुल सही बच्चों, बी नंबर यानी वाह है, अमोनिया के रूप में धान का पौधा नाइट्रोजन को ग्रहण करता है। सब जानते हैं, अच्छी प्रकार से मैंने पढ़ाया है धान। धान का हरा फुदका, ग्रीन लीफ हॉपर बोलते हैं इसको, किस रोग के प्रसार में सहायक होता है? प्रसार का मतलब एक जगह से दूसरी जगह किस रोग को ले जाता है ये बताइए। ब्लास्ट को, भूरा धब्बा, अंगमारी, टुंगरो विषाणु। बताइए बच्चों, ग्रीन लीफ हॉपर किस रोग को फैलाता है? बिल्कुल सही आंसर सोलवे का डी होगा, टुंगरो विषाणु। टुंगरो विषाणु को फैलाने का काम किसका होता है? धान का हरा फुदका है, ग्रीन लीफ हॉपर इसको फैलाता है। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा होगा, वेरी गुड, अच्छे जा रहे हो। चलते हैं सत्रहवां प्रश्न है, गंधी बग कीट धान की किस अवस्था पर आक्रमण करता है? कौन सी स्टेज पर गंधी बग आक्रमण करता है? तो बच्चों ए है नर्सरी अवस्था, बी है दूधिया अवस्था, सी है कल्ले फूटते समय और डी है दाना पकते समय। बहुत सही आंसर है बिल्कुल आपका, एकदम सही बच्चों। बताइए कौन सा है? जी हाँ, दूधिया अवस्था। दूधिया अवस्था पर गंदी बग कीट क्या करता है? आक्रमण। अठारहवां प्रश्न बच्चों, धान के खेत से कौन सी गैस निकलती है बच्चों? धान के खेत से सी एच फोर यानी आपकी मीथेन, सी ओ टू यानी carbon dioxide, N H three और डी है आपका ओ टू यानी ऑक्सीजन। तो बताइए कौन सी गैस निकलती है धान के खेत से? जी हाँ बच्चों, बिल्कुल सही आंसर आपका ए नंबर होगा, सी एच फोर यानी आपका मीथेन इसका सही आंसर। धान के खेत से कौन सी गैस निकलती है? मीथेन गैस आपके धान के खेत से निकलती है। और कैसे निकलती है ये भी मैंने आपको बताया था अगर आपने धान की फसल पढ़ी होगी तो। चलिए आगे, डेपोक विधि में धान की नर्सरी कितने दिन में तैयार हो जाती है? डेपोक जो मेथड होता है नर्सरी तैयार करने की, इसमें कितने दिन में धान की नर्सरी तैयार होती है? 11 से 14 दिन, 20 से 25 दिन, 25 से 30 दिन या कोई नहीं? बिल्कुल आंसर कौन सा होगा इसका सही? बिल्कुल बच्चों ए नंबर का 11 से 14 दिन में ये नर्सरी आपकी तैयार हो जाती है, जिसमें आप क्या होती है डेपो नर्सरी, कहाँ से क्या है, पूरा समझाया अगर आपने धान की फसल पड़ी होगी तो। बीसवां प्रश्न है बच्चों, धान की उत्परिवर्तित किस्म म्यूटेंट वैरायटी कौन सी है बताइए? जया, जगन्नाथ, गोविंद या बाला? बहुत बार प्रश्न पूछा गया, वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, धान की उत्परिवर्तित किस्म म्यूटेंट वैरायटी। जी हाँ, आंसर बिल्कुल सही है बी नंबर, यानी बा नंबर आपका सही है, जगन्नाथ। जगन्नाथ आपकी धान की एक म्यूटेंट या उत्परिवर्तित किस्म है। बहुत अच्छे बच्चों, 20 प्रश्न कंप्लीट हो गए। इक्कीसवां प्रश्न देखिए, कौन सा तत्व धान के लिए लाभकारी होता है जो सिर्फ लाभ पहुंचाता है? ए नंबर है वेनेडियम, बी है सोडियम, सी है सिलिकॉन और डी है आयोडीन। आवा सादा, बताइए कौन सा सही होगा, कौन सा तत्व धान के लिए लाभकारी है? सी, बिल्कुल बच्चों आंसर सही होगा आपका सिलिकॉन। सिलिकॉन धान के लिए एक लाभकारी तत्व होता है। बाईसवां प्रश्न बच्चों, धान का पुष्पक्रम क्या कहलाता है? धान के पुष्पक्रम को क्या कहते हैं? नंबर ए है स्पाइकलेट, बी है आपका ईयर, सी है कैपिटुलम और डी है पेनिकल। तो बताइए धान का पुष्पक्रम क्या कहलाता है? बहुत अच्छे बच्चों, पेनिकल। जी हाँ बिल्कुल आंसर सही है, पेनिकल आपका धान का पुष्पक्रम को कहा जाता है। बहुत अच्छे, चलिए बच्चों बढ़ते हैं आगे आपके तेईसवें प्रश्न की ओर। पूसा बासमती उन्नत किस्म, पूसा बासमती उन्नत किस्म किसकी है? धान की, गेहूं की, दोनों की या कोई नहीं? बहुत सरल है, सब जानते हैं, पूसा बासमती एक धान की इंपोर्टेंट वैरायटी उन्नत किस्म है। चौबीसवां प्रश्न है, वेरी इंपोर्टेंट, धान में जीवाणु अंगमारी रोग या बैक्टीरियल ब्लाइट बोलते हैं इंग्लिश में इसको, ये रोग है, कैसा रोग है? जल जनित है या भूमि जनित है या कीट जनित है या बीज रहित है? बहुत अच्छा प्रश्न है, धान में जीवाणु अंगमारी रोग कैसा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और बिल्कुल बच्चों जल जनित बीमारी है, कैसा है रोग? जल जनित, वेरी गुड। चलिए लास्ट प्रश्न देख लीजिए आप लोग, गेहूं की ट्रिटिकम एस्टिवम प्रजाति का कितने प्रतिशत उत्पादन होता है? ए नंबर बारह प्रतिशत, बी नंबर सत्तासी प्रतिशत, सी नंबर एक प्रतिशत और दा है कोई नहीं। जी हाँ बच्चों बहुत सही, ट्रिटिकम एस्टिवम की खेती होती है सत्तासी प्रतिशत, एट्टी सेवन प्रतिशत। तो जी हाँ बच्चों ये कंप्लीट हुआ टेस्ट, बहुत छोटा था। आगे सौ सौ आपके प्रश्न लेके आऊंगा, सौ पचास सौ इस तरीके से प्रश्न आपको मिलेंगे। अभी आपका कितना सही हुआ ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएं। 25 में से आपने कितना कर पाया? अगर आपने 25 में से 24 23 इतना कर लिया है तो मैं तो मानता हूँ आप बहुत अच्छे पढ़ रहे हैं और बहुत अच्छा मज़ा आ रहा होगा आपको पढ़ने में कि हाँ हम इतना कर पा रहे हैं। आगे मैं आपको 50 और 100 प्रश्न लेके आऊँगा इसी तरह प्रैक्टिस सेट के लिए, आप बिल्कुल चिंता ना करें, बस पढ़ते रहें।
ठीक है ना बच्चों? तो वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। और अगर आपने इनका जो है गेहूं और धान नहीं पढ़ी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जा कर के गेहूं धान की फसल को जरूर पढ़ लें। और भी प्रैक्टिस सेट पड़े हुए हैं एक प्लेलिस्ट में, तो वहाँ पर भी आप प्रैक्टिस सेट और लगा सकते हो, ठीक है ना। चलिए बच्चों आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें, ठीक है, जिससे उनका भी भला हो सके। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।